Hello guys, welcome to BK twenty four study zone. इस वीडियो में बात करेंगे 24 फरवरी 2019 के करंट अफेयर्स के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की करंट अफेयर्स वीडियो। इस वीडियो का पूरा पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आज की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम जिन exam को टारगेट करेंगे उसमें पहला पहले नंबर पर है यूपीएससी। यूपीएससी के exam के लिए आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होगी वीडियो। साथ ही साथ ssc के exam के लिए भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्प होगी आपके ssc के exam अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो। इसी तरीके से स्टेट लेवल के कोई भी exam में अगर आप शामिल हो रहे हो, किसी भी exam के किसी भी स्टेट के exam में अगर आप शामिल हो रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। railway ने एक लाख तीस हज़ार भर्तियाँ निकाली हैं, तो उस भर्ती के लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि यहाँ पर हम ना सिर्फ करंट अफेयर्स के बारे में बल्कि जीके के बारे में भी डिटेल से बात करते हैं। तो कहीं ना कहीं आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा मदद मिलने वाली है आपके exam के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ अपने। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में फ्यूचर फॉर नेचर अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई हैं? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी वाला, यानी कि Divya Karnad. Divya Karnad future for nature award पाने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। और इससे पहले जो भारत से एकमात्र इस अवार्ड को पाने वाले जो व्यक्ति थे वो थे डॉक्टर चारुदत्त मिश्रा। चारुदत्त मिश्रा को फ्यूचर फॉर नेचर अवार्ड दिया गया था इससे पहले, और अब पहली भारतीय महिला बन गई हैं दिव्या कर्नाट। दिव्या कर्नाट को जो पुरस्कार दिया गया है इनके समुद्री अभियान के लिए दिया गया है, जिस इनके अभियान के कारण ही समुद्र में विलुप्ति के कगार पे पहुंचने वाली मछली शार्क मछली के शिकार में जो है काफ़ी कमी आई, जिसकी वजह से इनको इस अवार्ड के लिए चुना गया है। फ्यूचर फॉर नेचर अवार्ड की अगर हम बात करें तो ये अवार्ड बहुत ही ज़्यादा प्रतिष्ठित अवार्ड हैं और ये उन लोगों को दिए जाते हैं जो वन्य जीव और पौधों की प्रजातियों के संरक्षण में योगदान देते हैं। तो उन लोगों को चुना जाता है, हर साल तीन लोगों को इस पुरस्कार के लिए चुना जाता है। इस बार भारत से जो चुनी गई हैं वो चुनी गई हैं दिव्या कर्नाट। ओके, अब यहाँ पर से हम देख रहे हैं ये हैं दिव्या कर्नाट और इन्हीं को ये पुरस्कार दिया गया है। तो आप लोग इनका नाम याद रख सकते हैं, exam में अगर आपसे पूछा जाता है तो इनका नाम जरूर ध्यान रखिएगा। देन इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड लेते हैं कि हाल ही में दो कोस्ट गार्ड जिला मुख्यालय पाने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि तमिलनाडु। तमिलनाडु में दो कोस्ट गार्ड मुख्यालय बनाए गए हैं और इस तरीके का ये अपने आप में पहला राज्य है भारत का जहां पर कि दो मुख्यालय हों। और पहले जो मुख्यालय था तमिलनाडु में वो चेन्नई में था और अब जो नया बना है वो बना है थूथुकुडी में। तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान होना चाहिए। ये दूसरा दूसरा जो है तटरक्षक जिला मुख्यालय है, यानी कि कोस्ट गार्ड जिला मुख्यालय है जो कि बनाया गया है तमिलनाडु में। जब भी exam में ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है तो डायरेक्टली ये क्वेश्चन इसी तरीके से पूछने की उम्मीद हम करते हैं। ये जो मुख्यालय बनाया गया है नया थूथुकुडी, ये जिला मुख्यालय, ये पूर्वीय तट पर सुरक्षा तंत्र को बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा जो है मदद देने वाला है आने वाले टाइम पे। ओके, तो हम यहाँ पर से बात करेंगे तमिलनाडु के बारे में। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, जिले हैं तैंतीस, राजभाषा है तमिलनाडु की तमिल। राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित हैं और मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी। मुख्य न्यायाधीश जस्टिस विजया कमलेश ताहिल रमाणी जो है वो मुख्य न्यायाधीश हैं तमिलनाडु की। सीटों की बात करते हैं तो विधानसभा के लिए 235 सीटें हैं, राज्यसभा के लिए हैं 18 सीटें, लोकसभा के लिए हैं उनतालीस सीटें और अगर साक्षरता दर की बात करें तो साक्षरता दर है यहाँ पर अस्सी दशमलव तीन तीन प्रतिशत और लिंगानुपात है नौ सौ छियानबे। ओके, सो चलते हैं सीधे तमिलनाडु और तमिलनाडु में मैं आपको दिखाता हूँ कि तमिलनाडु के आसपास कौन से ऐसे राज्य हैं जो कि तमिलनाडु को स्पर्श कर रहे हैं। तो इधर से हम देखेंगे तो केरल जो है वो तमिलनाडु से लगा हुआ है। इसी तरीके से ऊपर से अगर हम देखते हैं तो कर्नाटक और आंध्र प्रदेश भी तमिलनाडु की सीमा को छू रहा है। तो यहाँ पर से ये दोनों ही चीज़ आपको पता होनी चाहिए। पहले जो मुख्यालय था वो चेन्नई में था, तो यहाँ से हमको ये सभी चीज़ें अच्छे से याद होनी चाहिए। देन इसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की कि 23 फरवरी को संपन्न हुए मेडिकल फेयर इंडिया 2019 का आयोजन कहाँ किया गया। 23 फरवरी को मेडिकल फेयर इंडिया 2019 का समापन हुआ है। इसका आयोजन किया कहाँ गया था ये हमें बताना है। सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि नई दिल्ली में आयोजित किया गया था मेडिकल फेयर इंडिया 2019। 25वां ये संस्करण था इसका। 21 फरवरी से शुरू हुआ था और 23 फरवरी तक ये चला था, यानी कि तीन दिवसीय ये कार्यक्रम था। तो आपसे अगर exam में पूछा जाता है तो ये सभी पॉइंट आपको यहाँ से ध्यान होने चाहिए। कौन सा ये संस्करण था, 25वां आयोजन था ये मेडिकल फेयर इंडिया का। ओके, देन इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि हाल ही में किस देश में दुनिया की सबसे बड़ी मधुमक्खी देखी गई है। तो इंडोनेशिया में, यानी कि ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही है, इंडोनेशिया में दुनिया की सबसे बड़ी मधुमक्खी देखी गई है और इसके बारे में बहुत से पॉइंट हैं जो आपको ज़रूर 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 पता होने चाहिए। इंडोनेशिया के उत्तरी मोलुक द्वीप में इस मधुमक्खी को देखा गया है। ये मादा मधुमक्खी है और ये जो है सबसे बड़ी जिंदा मादा मधुमक्खी है जो कि यहाँ पर पाई गई है। ठीक है, तो पूरा ग्रुप नहीं पाया गया था, सिर्फ एक मधुमक्खी पाई गई थी। इस मधुमक्खी को विलुप्त कैटेगरी में रखा गया है और विलुप्त माना जाता है इस मधुमक्खी को। ये जो मधुमक्खी है इसको wild life photographer Clay Bolt ने जो है अपने कैमरे में कैद किया। तो क्ले बोल्ट जो है, जो वैज्ञानिक दल यहाँ पर गया था जिसने इस मधुमक्खी को देखा, तो उसमें क्ले बोल्ट भी शामिल थे। तो क्ले बोल्ट ने ही जो है इस मधुमक्खी की फ़ोटो खींची थी। जो मधुमक्खी है इसको फ्लाइंग बुलडॉग या फिर वेलेस नाम से भी जाना जाता है। 1981 में इसको लास्ट बार देखा गया था। तो लास्ट टाइम यानी कि 1981 से पहली बार, सॉरी 1981 से अब 2019 में इसको देखा गया। 1981 के बाद से इसको नहीं देखा गया था। पहली बार की अगर हम बात करें तो 1858 में इसको पहली बार देखा था ब्रिटिश प्रकृतिवादी अल्फ्रेड रसेल वेलेस ने, और इन्होंने देखा था इंडोनेशिया के बेकन द्वीप में। ओके, तो इन्होंने कह सकते हैं एक तरीके से इस मधुमक्खी की खोज की और शायद इसीलिए जो है इस मधुमक्खी को, शायद क्या कंफर्म है कि इसीलिए जो है इस मधुमक्खी को वेलेस नाम से भी जाना जाता है। देन यहाँ पर से हम लोग देखेंगे इंडोनेशिया। तो यहाँ पर देखिए ये आपको हमारा इंडिया दिख रहा है और अगर मैं ये पिन किया हुआ है मैंने तो ये है इंडोनेशिया। अब इंडोनेशिया के कौन से द्वीप में ये मिला है तो यहाँ पर से हम देख रहे हैं तो इस स्थान पे जो है ये मिला हुआ है। ठीक है, सो ये चीज़ ज़रूर यहाँ से ध्यान रखिएगा कहाँ पर इसको पाया गया है और ये जो मधुमक्खी है इसका नाम आपको पता होना चाहिए। देन क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा कि हाल ही में किसे नागालैंड का प्रथम लोकायुक्त नियुक्त किया गया है? नागालैंड के प्रथम लोकायुक्त बनाए गए हैं उमानाथ सिंह। न्यायमूर्ति उमानाथ सिंह को नागालैंड का प्रथम लोकायुक्त बनाया गया है। न्यायमूर्ति उमानाथ सिंह मेघालय उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश हैं, मुख्य न्यायाधीश, और अगले पाँच सालों तक के लिए इनको लोकायुक्त के रूप में जो है यहाँ पर नियुक्त किया गया है। पाँच साल या फिर सत्तर वर्ष की आयु तक, तो जो भी पहले होगा इनका कार्यकाल समाप्त हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से ये चीज़ हमें ध्यान होनी चाहिए। चलिए इसके बाद यहाँ पर से नागालैंड के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो कि exam में पूछे जाते हैं। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, जिले हैं ग्यारह, राज्यपाल हैं पद्मनाभ बालकृष्ण आचार्य। तो राज्यपाल याद रखिएगा, exam में देखने को मिल जाता है ये कि राज्यपाल कौन है इस राज्य के। इसी तरीके से सीट मुख्यमंत्री की अगर बात करें तो नेफ्यू रियो जो है वो नागालैंड के मुख्यमंत्री हैं। और सीटों की बात करते हैं तो विधानसभा के लिए हैं साठ सीटें, राज्यसभा के लिए है एक सीट, लोकसभा के लिए भी एक सीट है और यहाँ की जो राजभाषा है वो है अंग्रेजी। तो नागालैंड की राजभाषा याद रखिएगा, नागालैंड की राजभाषा क्या है? अंग्रेजी। मैं आपको नागालैंड ले चलता हूँ और दिखाता हूँ कि नागालैंड की जो सीमा है वो कितने राज्यों की सीमा को स्पर्श कर रही है। ओके, चलिए देखते हैं यहाँ पर से। तो यहाँ पर से अगर आप देखेंगे तो इधर से आपको दिखेगा अरुणाचल प्रदेश, इसी तरीके से यहाँ से देखेंगे तो ये आपको असम दिख रहा है। अगर हम यहाँ पर से देखेंगे तो ये दिख रहा है आपको मणिपुर। तो ये सभी पॉइंट आपको ध्यान होने चाहिए, इसकी जो सीमा है वो कितने राज्यों की सीमा को स्पर्श कर रही है ये जरूर ध्यान रखिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा कि हाल ही में किस स्थान पर वेस्ट टू वंडर पार्क का उद्घाटन किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि नई दिल्ली में। नई दिल्ली में वेस्ट टू वंडर पार्क का उद्घाटन किया गया है। ये जो पार्क है ये औद्योगिक कचरे और साथ ही साथ कुछ अन्य कचरा था जो जिसका इस्तेमाल नहीं किया जाता, काफ़ी टाइम से पड़ा हुआ था, करीब 150 टन कचरा के इस्तेमाल से जो है इस पार्क को यहाँ पर बनाया गया है। ये जो पार्क है इसमें वर्ल्ड सेवन वंडर्स को शामिल किया गया है, जिसमें कि इसी कचरे के इस्तेमाल करते हुए ताजमहल, मिस्र के महान पिरामिड, एफिल टावर, पीसा की झुकी हुई मीनार, रियो डी जेनेरियो का क्राइस्ट दी रिडीमर, रोम का कोलोजियम, इसी तरीके से न्यूयॉर्क का स्टैचू ऑफ लिबर्टी। तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर बनाई गई हैं, यहाँ पर आप देख भी पा रहे होंगे। तो ये सब चीज़ें हैं इस पार्क में और ये डायरेक्टली इसी पार्क से जो है फोटो ली हुई है। ये आपको यहाँ पर ताजमहल दिख दिख रहा है जो कि कचरे के इस्तेमाल से बनाया गया है। इसी तरीके से पीसा की झुकी हुई मीनार की अगर बात करें तो मतलब सब सारे जो चीज़ें हैं यहाँ पर जो बनाई गई हैं, जो आपको दिख रही हैं, ये सभी चीज़ें जो है कचरे का इस्तेमाल करते हुए बनाई गई हैं और इसीलिए इस पार्क को कहा जा रहा है waste to wonder park. Question number seventh है कि निम्न में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में खुशी नामक योजना को मंजूरी दी है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए वाला, यानी कि उड़ीसा। उड़ीसा में खुशी नामक योजना को मंजूरी दी गई है और ये योजना जो है पहले इसकी घोषणा कर दी गई थी खुशी नाम की योजना की, और इस योजना के तहत जो भी स्कूली छात्राएं हैं उनको फ्री सैनिटरी नैपकिन बांटे जाएंगे। तो करीब सत्रह से साढ़े सत्रह लाख जो छात्राएँ हैं जो कि यहाँ पर गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ती हैं, तो उनको जो है ये सैनिटरी नैपकिन दिए जाएंगे फ्री में, ठीक है। तो कक्षा छः से कक्षा बारह तक की छात्राओं को इसका लाभ मिलने वाला है। तो बस ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये योजना क्या चीज़ है और किस राज्य से संबंधित है, ये हमें यहाँ से जरूर ध्यान होना चाहिए। देन उड़ीसा के बारे में कुछ पॉइंट हैं। उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर, जिले हैं तीस, राज्यपाल गणेशी लाल हैं, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, मुख्य न्यायाधीश हैं के एस झावेरी। इसी तरीके से अगर हम बात करें विधानसभा अध्यक्ष की तो प्रदीप कुमार अमाट विधानसभा अध्यक्ष हैं उड़ीसा के। सीटों की बात करते हैं तो विधानसभा के लिए हैं एक सौ सैंतालीस सीटें, राज्यसभा के लिए हैं दस और लोकसभा के लिए है इक्कीस सीटें उड़ीसा से। अब मैं आपको उड़ीसा ले चलता हूँ। यहाँ पर से जो इतने पॉइंट मैंने लिखे हैं इनको इग्नोर मत करिएगा। डेली अगर आप करंट अफेयर्स देखते हैं तो खुद ब खुद आपको याद हो जाएगी, आपको ना कहीं लिखने की ज़रूरत है और ना ही नोट्स बनाने की ज़रूरत है। तो डेली करंट अफेयर्स की वीडियो आप देख सकते हैं। रोज़ रात में बारह बजे मैं करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड कर देता हूँ। चलिए उड़ीसा ले चलता हूँ मैं आपको, यहाँ पर से दिखाता हूँ कि उड़ीसा की सीमा कितने राज्यों की सीमा को स्पर्श करती हुई हमें दिख रही है। तो इधर से अगर हम देखेंगे तो हमें आंध्र प्रदेश दिख रहा है। इसी तरीके से इस साइड से देखते हैं तो छत्तीसगढ़, यहाँ पर से झारखंड और यहाँ से हमें दिख रहा है पश्चिम बंगाल। तो उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर भी हमें यहाँ पर से साफ-साफ तौर पे दिखाई दे रही है। ओके, सो उड़ीसा के बारे में ये सभी पॉइंट आपको अच्छे से ध्यान होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर आठवां है कि हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने देश में एक वर्ष के लंबे आपातकाल की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन सी वाला है, यानी कि सूडान। सूडान के राष्ट्रपति ने देश में एक वर्ष के लंबे आपातकाल की घोषणा कर दी है। बेसिकली सूडान में अभी राजनीतिक संकट और राजनीतिक विरोध प्रदर्शन चल रहे हैं और इन्हीं विरोध प्रदर्शनों के दरमियान तीस से अधिक लोगों की मौत हो गई है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक साल का राष्ट्रीय आपातकाल लगा दिया गया है। राजधानी है सूडान की खार्तूम, मुद्रा है यहाँ की सूडानी पाउंड। तो ये दो पॉइंट हैं जो आपको ज़रूर पता होने चाहिए। इसी तरीके से मैं अगर हम मैप में अगर आपको दिखाऊं तो ये हमारा इंडिया है और यहाँ पर आपको जो दिख रहा है, ये जो पिन किया हुआ है मैंने, ये है सूडान। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ से ध्यान होनी चाहिए क्योंकि exam में ये सभी पॉइंट जो है आपको पता होते हैं। भारत से किस देश की स्थिति किस साइड में है ये ज़रूर ध्यान रखा करिए। देन यहाँ पर से आपको राजधानी भी दिख रही है जो कि है खार्तूम, तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि एयरो इंडिया 2019 में 23 फरवरी को कौन से दिवस के रूप में मनाया गया? सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि महिला दिवस के रूप में। तेईस फरवरी को महिला दिवस के रूप में मनाया गया और इसी दिवस के उपलक्ष्य में एक रिकॉर्ड भी यहाँ पर बना है। तेजस में उड़ान भरने वाली पीवी सिंधु पहली महिला सा पायलट भी बन गई हैं। पीवी पीवी सिंधु जो हैं वो पहली महिला बन गई हैं जिन्होंने कि तेजस में उड़ान भरी हो। सो ये पॉइंट हमको यहाँ से ज़रूर ध्यान होना चाहिए। अगर हम बात करें एयरो इंडिया 2019 की तो इसका आयोजन बेंगलुरु में किया जा रहा है बीस से चौबीस फरवरी तक। तो बीस तारीख से शुरू हो चुका है और चौबीस फरवरी को भी जो है इसका आयोजन चलेगा।
तो यहाँ पर से ये सभी पॉइंट अच्छे से ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर दसवां है कि तेल विपणन कंपनियाँ उज्ज्वला योजना के तहत किस राज्य में दस हज़ार से अधिक ग्रामीण महिलाओं को उज्ज्वला दीदी का दर्जा देकर ऊर्जा दूत बनाएँगी? सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि उड़ीसा। जो भी तेल विपणन कंपनियाँ हैं उड़ीसा में, वो ग्रामीण महिलाओं को उज्ज्वला दीदी का दर्जा देकर ऊर्जा दूत बनाएँगी। तो ग्रामीण क्षेत्रों में ऊर्जा दूत के रूप में नियुक्त किया जाएगा ग्रामीण महिलाओं को ही। तो ये चीज़ हमको यहाँ से ध्यान होनी चाहिए, exam में जब पूछा जाता है तो सीधे सीधे इसी तरीके से ये आएगा। जो ये उज्ज्वला दीदी होंगी, जो एलपीजी के एलपीजी कनेक्शन लेने वाले जो नए ग्राहक हैं या फिर जो वर्तमान ग्राहक हैं, उनके बीच में और साथ ही साथ जो कंपनियाँ हैं जो एलपीजी का वितरण कर रही हैं, उन कंपनियों के बीच में ब्रिज का काम करेंगी। दोनों को अगर कोई समस्या होती है तो इन दोनों जो उज्ज्वला दीदी हैं इनकी मदद से जो है उस समस्या का हल ढूँढने की कोशिश की जाएगी। सो सिंपल सा था, बस आपको ये चीज़ यहाँ से ध्यान होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा है कि निम्न में से किसे स्वस्थ ह्यूमनाइज्ड इंडिया कैंपेन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी वाला, यानी कि करीना कपूर। करीना कपूर को स्वस्थ ह्यूमनाइज्ड इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। इसे हमको यहाँ से ध्यान होनी चाहिए। बेसिकली करीना कपूर का अब काम ये होगा कि ये लोगों को रोग प्रतिरक्षण संबंधी जो है जानकारी उपलब्ध कराएँगे, जो टीकाकरण को लेकर लोगों के बीच में बहुत सी गलत फहमियाँ हैं उनको दूर करने में अब ये अपना योगदान देंगी। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए इस अभियान का, इस कैंपेन का नाम क्या है और साथ ही साथ इसका जो ब्रांड एम्बेसडर है वो किसे बनाया गया है। ओके, चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारहवां है कि निम्न में से किस राज्य ने शहरी बेरोजगार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना का शुभारंभ किया है? शहरी बेरोजगार युवाओं के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना का शुभारंभ किया है। जब इसकी घोषणा की गई थी तब मैंने आपको उसी वक्त इसके बारे में बता दिया था। अब इसको जो है लागू कर दिया गया है मध्य प्रदेश में। ये जो योजना है इसका उद्देश्य है जो भी शहरी क्षेत्र के जो बेरोजगार लोग हैं, गरीब बेरोजगार लोग हैं, उनको सौ दिन का जो है रोजगार दिया जाएगा सरकार की तरफ से। और ये, ये जो योजना है ये 21 साल से 30 साल तक के आयु वर्ग के लोगों के लिए है, यानी कि 21 वर्ष से 30 वर्ष के जो लोग होंगे उन्हीं को जो है इसमें रोजगार दिया जाएगा। चलिए इसके बाद यहाँ पर से हम लोग बात करेंगे कल के कुछ क्वेश्चन की जो मैंने आपसे पूछे थे। पहला क्वेश्चन था कि निम्न में से किस फुटबॉलर को हाल ही में दिल्ली में फुटबॉल रत्न से सम्मानित किया गया? सिंपल सा आंसर था ऑप्शन ए सी वाला, यानी कि सुनील छेत्री बिल्कुल इसका सही आंसर था। सेकंड क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि निम्न में से कौन भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट इंजीनियर बनी है? सही आंसर हीना जायसवाल, यानी कि ऑप्शन ए वाला इसका सही था। अब बात करते हैं आपके लिए आज के कुछ प्रश्नों की जिनके आंसर आपको कमेंट करके देने हैं। पहला क्वेश्चन आपके लिए है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे कब मनाते हैं? कमेंट करके बताइएगा। सेकंड क्वेश्चन आपके लिए है कि फरवरी को प्रथम परिवर्तित विद्युत रेल इंजन का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया?
प्रथम परिवर्तित विद्युत रेल इंजन का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया और कहाँ किया गया, ये भी बताइएगा। वो जो इंजन बनाया गया था डीजल से, डीजल के पुर्जों से, डीजल इंजनों के पुर्जों पुर्जों से बनाया गया था, विद्युत इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला इंजन बनाया गया था, उसी की यहाँ पर बात हो रही है। ओके, सो कमेंट करिएगा और मुझे बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। कोई चीज़ समझ में नहीं आई होगी तो कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, और किसी स्पेशल चीज़ पे वीडियो बनाना चाहते हैं, बनवाना चाहते हैं मुझसे, कोई स्पेशल जानकारी चाहते हैं तो भी आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।